हाई गाईज, वेलकम बैक टू मैं चैनल और आज हम जा रहे हैं प्रतिबालाजी टेंपल नारायनपूर में और इसी मीनी तिरुपती मंदिर के नाम से भी जाना जाता है पुनी सिटी से इस मंदिर का जो डिस्टेंस है वो अप्रॉक्सिमेट 40 तू 45 किलो मिटर से अगर आप इस मंदिर के लिए पुनी सिटी से आ रहे हैं तो आपको हिंजवाडी पे आके मुंबई बैंगलोर हाईवे पकड़ना होगा और फिर सतार की तरफ जाना होगा मैं रहती हूँ वाकड़ पुने में और वाकड़ से इस टेंपल का जो डिस्टेंस है वो अप्रॉक्सिमेट 50 किलो मिटर से हाईवे से आपको नारायन पुन गाओ की तरफ टरन लेना है और बस सिदे के हम पहुँच गये हैं मंदिर और मंदिर के बाहरी लगे हुए है कूछ चोटी-चोटी से स्टर्स जहां से आप अपनी फेवरिट चीज़े परचेस कर सकते हैं शॉपिंग कर सकते हैं यहाँ पर गाउं के लोगों ने लगाई हुए हैं कुछ छोटी-छोटी से शॉप्स और यहाँ पर आपको मिलेंगे गाउं के फ्रेश और ताजे फ्रूट्स बच्चों के लिए जूले भी हैं यहाँ पर और इन फ्रेश और टेस्टी अमरूदों को खाने से मैं खुद को रोक नहीं पाई और यह मंदिर के बाहर चपल स्टेंड मंदिर में जाने से पहले आपको अपना मोबाइल पी जमा करके जाना है मंदिर में मोबाइल अलाउड नहीं है और ये है प्रती बालाजी मंदिर बहुत ही खुबसूरत बना हुआ है मैंने ओरिजिनल बालाजी टेंपल तो नहीं देखा है लेकिन ऐसा कहा जाता है कि ये सेम उसकी कौपी है और बिल्कुल उसी के जैसा बना हुआ है क्योंकि ये मंदिर बिल्कुल तिरुपती बालाजी के मंदिर जैसा बना हुआ है शायद इसलिए इसे प्रती बालाजी मंदिर कहा जाता है और गाइस अभी आप जो वीडियो में देख रहे हैं ये हैं मंदिर की टाइमिंग और ये हैं मंदिर का फ्रांट एरिया और बहुत ही बहतरीन बना हुआ है ये गाइस मंदिर के अंदर कैमरा ले जाना अलाउड नहीं है इसलिए मैं मंदिर आपको अंदर से नहीं दिखा पाऊंगी लेकिन बहुत ही अच्छा बहुत ही बहतरीन आर्किटेक्चर है यहां का तो गाइस जब भी आपको चांस मिले एक बार प्रती बालाजी मंदिर जरूर आए दर्शन करने के लिए अगर आप ओरिजिनल तिरुपती बालाजी मंदिर नहीं जा पाए हैं पिता तो आप यहां आईए आपको सेम वैसा ही फील होगा तो बस अब दर्शन करके हम घर रिटर्न हो रहे हैं और थोड़ा लेट हो गया हमें क्योंकि हम इवनिंग में एथे दर्शन करने के लिए तो गाईज अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब करें मेरे जैनल को जल्दी मिलोगे आपसे बाई